स्टूडेंट प्रॉब्लम है हमारे पास जी टैक्सेशन से मुतल्लिक। The price of two cars 1300 cc and 1600 cc without excise duty are six rupees, चले यहाँ पर लिख देता हूँ rupees six lakh and rupees eight lakh respectively. अब देखें आ, कार जो है 1300 सीसी कार, 1300 सीसी का, सीसी का क्या मतलब होता है जी? सीसी का मतलब है जी क्यूबिक सेंटीमीटर, यानी ये इंजन की पावर को डिफाइन करता है। जितने ज्यादा क्यूबिक सेंटीमीटर होंगे इसका मतलब है गाड़ी की पावर या इंजन की पावर उतनी ज्यादा है, ठीक है। और एक गाड़ी है 1600 क्यूबिक सेंटीमीटर यानी 1600 सीसी कार। अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात कि अब आपको ये भी पता चलेगा कि पाकिस्तान में गाड़ियां इतनी एक्सपेंसिव क्यों होती हैं, ठीक है। अब देखें विदाउट एक्साइज ड्यूटी, यानी जो इन पर ड्यूटीज लगती हैं बेसिकली गाड़ी ड्यूटीज की वजह से महंगी होती है, ठीक है। जो आप इंपोर्ट करते हैं गाड़ी बाहर से तो उस पर जो एक्साइज ड्यूटी लगाई जाती है, जो टैक्स है बेसिकली, उसकी वजह से गाड़ी बहुत एक्सपेंसिव होती है। एक्साइज ड्यूटी के बगैर गाड़ी की जो 1300 सीसी की प्राइस है वो 6 लाख रुपीज है, रुपीज 6 लाख, ठीक है, 6 लाख। अच्छा, और जो दूसरी गाड़ी 1600 सीसी है उसकी प्राइस विदाउट एक्साइज ड्यूटी कितनी है? रुपीज 8 लाख, रुपीज 8 लाख यानी 8 लाख विदाउट ड्यूटी। अब आप देखें ड्यूटी कितनी अप्लाई की जा रही है, ड्यूटी जो ड्यूटी अप्लाई की जा रही है इस पे अप्लाई की जा रही है 200%, ठीक है। और ड्यूटी जो इस पे अप्लाई की जा रही है वो कितनी है? 250%, 250%। अब यहाँ पे देखें, अब हमारे पास इंफॉर्मेशन सारी आ चुकी है। क्वेश्चन है जी, if the excise duty on these are this mention 200 and 250 respectively, find the prices of the two cars inclusive duties। यानी ड्यूटीज मिला के गाड़ियां हमें कितने में पड़ेंगी, कितने की गाड़ी हो जाएगी। अब यहाँ पे देखें सबसे पहले यानी 200% का क्या मतलब है, हर 100 रुपए के पीछे आपको 200 रुपए टैक्स देना पड़ेगा, हर 100 रुपए के। आप देखें 6 लाख में कितने 100 आएंगे, 6 लाख में कितने 100 आएंगे, तो हर 100 रुपए के पीछे आप 200 रुपए दे रहे हैं, ठीक है। इसका मतलब है प्रॉपर वे से कैलकुलेट करने का तरीका क्या है, ये ड्यूटी कितनी आ जाएगी, ड्यूटी आ जाएगी, ड्यूटी आ जाएगी 200 डिवाइडेड बाय 100 मल्टीप्लाइड बाय 6 लाख, ठीक है, 6 लाख। इसी तरह से यहाँ पे मैं अगर एक सेपरेशन लाइन लगा दूं, ठीक है, तो ये इसका अगर आप कैलकुलेट करें तो ये आ जाएगा 250 डिवाइडेड बाय 100, यानी दिस इज आल्सो ड्यूटी, ठीक है, ये भी ड्यूटी की ही बात की जा रही है, डिवाइडेड बाय 100 मल्टीप्लाइड बाय 8 लाख, ठीक है, 8 लाख। अब यहाँ पे देखें ये टू जीरो इन टू जीरो से कैंसिल, तो सिक्स टू ज़ार ट्वेल्व रुपीज ट्वेल्व लाख। अब कॉमन सेंस की बात है कि गाड़ी की प्राइस इतनी नहीं है जितनी आप ड्यूटी दे रहे हैं, तो डेफिनेटली गाड़ियां महंगी होंगी। अगर आप ये ड्यूटी ना नहीं देंगे तो डेफिनेटली गाड़ी तो छः लाख रुपए की है, ठीक है। इसलिए पाकिस्तान में गाड़ी खरीदना बहुत मुश्किल काम है, ठीक है, बहुत महंगी गाड़ी होगी जब आप गाड़ी इंपोर्ट करते हैं। तो डेफिनेटली अगर आप देखें तो आप अब बारह लाख ड्यूटी दे रहे हैं जो छः लाख गाड़ी की कीमत है। इसी तरह जब यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे तो ये ज़ीरो इस ज़ीरो से कैंसिल, इसी तरह ये ज़ीरो इस ज़ीरो से कैंसिल, ठीक है। पच्चीस ज़रब एटी थाउजेंड करेंगे, ठीक है, ये बल्कि आठ लाख, पच्चीस ज़रब एटी थाउजेंड एग्जैक्टली, पच्चीस ज़रब अस्सी हज़ार करेंगे तो ये बन जाएगा बीस लाख। ये कितना बन जाएगा? बीस लाख, यानी यहाँ पे थोड़ा सा मैं शो करता हूँ, बीस लाख रुपीज़ ट्वेंटी लाख, ठीक है, रुपीज़ ट्वेंटी लाख। अब देखें आठ लाख गाड़ी के ऊपर जो है वो आप बीस लाख रुपया ड्यूटी दे रहे हैं, छह लाख की गाड़ी के ऊपर आप बारह लाख रुपया ड्यूटी दे रहे हैं, तो डेफिनेटली गाड़ी एक्सपेंसिव होगी। अब इसका मतलब है price inclusive, price of price of cars, cars inclusive tax, यानी टैक्स को इंक्लूसिव का मतलब है शामिल करके, यानी ठीक है, इंक्लूसिव ड्यूटीज, इंक्लूसिव ड्यूटीज, तो वो कितनी आ जाएगी? छः लाख प्राइस है जमा बारह लाख ड्यूटी है, तो कितनी होगी? अठारह लाख रुपीज, अठारह लाख की होगी, ठीक है, अठारह लाख की ये होगी, ठीक है। और इसी तरह से अगर इसको देखते हैं तो आठ लाख की गाड़ी है, बीस लाख रुपए ड्यूटी है, तो इसका मतलब है रुपीज़ अट्ठाईस लाख, यानी रुपीज़ ट्वेंटी एट लाख की ये गाड़ी होगी। तो इस तरह से आप जो है वह जो है गाड़ियों की कीमत जो इंपोर्ट होती है पाकिस्तान में, उनके ऊपर एक ड्यूटी जितनी परसेंट होती है उसको अप्लाई करके आप गाड़ी की कीमत निकाल सकते हैं।